अगर आपके पास थोड़ी सी भी जमीन है ना, तो ये खसरा और खतौनी में क्या अंतर है इसको जानना बहुत जरूरी है। जो खसरा है और खतौनी है दोनों का अंतर, तो थोड़ा भी अगर आपके पास कहीं भी जमीन है तो ये जरूर जानिए। देखिए, खसरा भारत में कृषि से संबंधित जमीन का एक कानूनी रिकॉर्ड या डॉक्यूमेंट होता है। इस दस्तावेज में किसी खास जमीन के बारे में कई जानकारियां जैसे भूमि का नाम, क्षेत्रफल, उस पर उगाई जाने वाली फसलें का जो है ब्यौरा आदि वो दिया रहता है। मतलब इसको बात को ध्यान से समझिए, ये जो दस्तावेज होता है ना, इसमें किसी खास जमीन के बारे में कई जानकारी जैसे भूमि का नाम हो गया, क्षेत्रफल हो गया, उगाई जाने वाला कौन सा फसल आप उधर उगाते हैं, क्या उपज होता है, ये सारा जो ब्यौरा होता है ना, ये लिखा हुआ रहता है। देखिए, खसरा से जमीन के साथ ना जमीन का क्षेत्रफल, जमीन की चौहद्दी, उगाई जाने वाली फसल, मिट्टी, कौन खेती करता है, सबा सबा सारा जानकारी, सारा जानकारी रहता है। जितना ए टू जेड जानकारी है वो रहता है। खसरा एक तरह से जमीनी रिकॉर्ड की जो है यूनिट होती है, ठीक है। ये जो आप नक्शा देखते होंगे, अमीन लेके आता है तो बहुत सारा नंबर लिखा हुआ रहता है, सब पे देखिए एक एक नंबर लिखा हुआ रहता है। लेकिन उस नंबर को जब आप खतियान में लेके जाइएगा ना, तो खतियान में उस नंबर के अकॉर्डिंग सारा बात लिखा हुआ रहता है कि वो जमीन बास है, वो जमीन सड़क से सटा हुआ है, वो जमीन जो है एक तरह से नदी के किनारे वाला जमीन है, ठीक है, वो जमीन जो है एक तरह से उपजाऊ है। तो सारा बात जो है किस टाइप का उपजाऊ है वो सारा चीज जो है वो लिखा हुआ रहता है। अगर वो जमीन परती है तो उस पे आप देखे होंगे कि आपका जो खतियान का रिकॉर्ड होगा उस पे परती लिखा हुआ रहता है। तो यह एक तरह का जमीनी रिकॉर्ड की यूनिट होता है। मतलब ये खसरा जो होता है ना, जो जमीन का रिकॉर्ड है उसका ये यूनिट होता है, ठीक है। आप कोई भी जमीन का पहचान खसरा से कर सकते हैं। उसको खेसरा बहुत लोग बोलते हैं, खसरा हो गया, खेसरा हो गया, ये या प्लॉट नंबर ऐसे माइंड में आप समझ लीजिए वो प्लॉट नंबर होता है। वो खसरा खिचड़ी जो भी होता है उसको हटाइए, ऐसा समझ लीजिए थोड़ा सा अब जब डिजिटल जमाने में कि वो प्लॉट नंबर होता है। नक्शा में जितना भी नंबर होता है ना, प्लॉट नंबर होता है। बहुत सो सारे लोगों का सवाल था कि प्लॉट नंबर मेरा जो है सही है, मतलब खेसरा सही है, खाता गलत हो गया है, तो अगर ऐसा हो गया है तो क्या हमको कोई दिक्कत होगा, वो मेरा रजिस्ट्री सही है या मेरा जो भी है वो सही है। हम आपको बता देना चाहते हैं, किसी भी जमीन का पहचान अगर जो होता है वो खसरा से होता है, वो प्लॉट नंबर से होता है। अगर वो सही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका खाता नंबर सही है और, और प्लॉट नंबर गलत हो जाएगा ना तो दिक्कत है। प्लॉट नंबर गलत नहीं होना चाहिए। प्लॉट नंबर अगर सही है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। आगे इसमें और समझते हैं कि देखिए, खतौनी जो है यह एक तरह का खाता नंबर होता है। खतौनी जो है ये एक तरह का एक तरह का खाता नंबर होता है, खाता नहीं होता, जिसमें किसी भी व्यक्ति या परिवार का जो है एक तरह से सभी जमीन का जानकारी जो है एक तरह से दिया हुआ रहता है। लेकिन ये जमीन के टुकड़े एक साथ भी हो सकते हैं या अलग अलग स्थान पे भी हो सकते हैं। तो एक व्यक्ति की एक ही खतौनी होती है, किंतु कभी यह एक से ज्यादा भी हो सकता है। कोई एक आदमी है उसका एक ही खतौनी होगा, लेकिन अभी इसका मतलब पहले अच्छे से समझना है। देखिए, खतौनी जो है वास्तव में किसी व्यक्ति के सभी खसरों की जानकारी देने वाला रजिस्टर होता है। अगर किसी के पास खतौनी का कागज है तो इसका मतलब वो जमीन का मालिक नहीं है, जमीन का मालिक नहीं है, मतलब मालिक नहीं हो सकता वो। खतौनी वास्तव में किसी व्यक्ति के सभी खसरों की जानकारी देने वाला रजिस्टर है। खतौनी किसी व्यक्ति के सभी खेसरों के विवरण वाले रजिस्टर को कहते हैं। ठीक है, आगे इसको और समझते हैं। देखिए कि खतौनी नंबर भी जो है वो खाता नंबर, खेवट नंबर की तरह होता है। इसमें बस अंतर इतना सा होता है कि खाता नंबर या जो खेवट नंबर में जमीन के मालिक का नाम होता है, अंतर बस इतना ही होता है कि उसमें जमीन का जो होता है ना, खाता नंबर जो होता है या जो खसरा है, मतलब खाता में जमीन का मालिक का नाम होता है, लेकिन जो खतौनी नंबर होता है ना उसमें जमीन पे खेती करने वाले का नाम होता है। ठीक है, ये खतौनी जो है सिस्टम, तो इसमें जो है ना, जो आप मान लेते हैं किसी को जमीन आप रेंट पे दिए, लीज पे दिए, ठेका दिए, बटैया दिए, जो भी दिए, तो अगर वो एक तरह से कानूनी तरीके लीज पे ले रहा है आपका कोई जमीन, ठीक है, तो लीज पे आप अपना जमीन किसी कंपनी को दे दिए, कोई पर्सनल आदमी को दे दिए, तो उसको जो उस पेपर बनेगा ना, तो उसको एक खतौनी नंबर मिलेगा। ठीक है, तो जमीन पे खेती करने वाले व्यक्ति का जो है ना नाम या फसल उगाने वाले व्यक्ति का नाम होता है। खतौनी नंबर एक खाते की कई प्लॉट या फिर कई खाते के बहुत सारे प्लॉट हो सकते हैं। देखिए, यह इस बात का निर्भर करता है कि खतौनी का मालिक कितने लोगों का प्लॉट किराए पर फसल उगाने के लिए लिया है। ठीक है, यह जो है यह इस बात पर निर्भर करता है कि खतौनी का मालिक कितने लोगों का प्लॉट किराए पर जो है फसल उगाने के लिए लिया है। आपके पास कुछ जमीन है जिसके मालिक आप खुद ही हैं, तो आपके पास उस जमीन का क्या होगा, खाता नंबर, प्लॉट नंबर होगा। मान लेते हैं आपके पास ये चार टुकड़ा जमीन है और आप इसके मालिक हैं, आपके पास इसका क्या होगा, खाता होगा और इसका प्लॉट नंबर यानी खेसरा होगा। ठीक है, खेसरा होगा। लेकिन आप ये दो जमीन किसी को लीज पे दे दिए, रेंट पे दे दिए, मतलब जो भी दे दिए, ठीक है, तो वो जो है ना इस ये दो प्लॉट दे दिए, तो ये जो है दोनों का उसको जो लिया उसको खतौनी नंबर मिलेगा। ठीक है, खतौनी नंबर मिलेगा।
आई बात समझ में? तो खतौनी नंबर जो है ना, आपने जमीन किसी दूसरे व्यक्ति को भाड़े पे दे दिया, मालगुजारी के लिए दिया, बटैया पे दे दे दिया, तो इस परिस्थिति में अगर आप एक तरह से पेपर बना के दे रहे हैं ना, या पेपर बना के आपसे कोई ले रहा है, तो लेने वाले व्यक्ति को एक खतौनी नंबर दिया जाएगा। जो व्यक्ति उस चीज को लिया उसको जो है एक खतौनी नंबर जो है दिया जाएगा। ठीक है, आप जितना प्लॉट दीजिएगा, जितना प्लॉट दीजिएगा उसका एक जो है खतौनी नंबर। khasra तो उस प्लॉट नंबर, प्लॉट नंबर वो तो कभी नहीं बदलेगा ना, प्लॉट नंबर नहीं बदलेगा, लेकिन उस आदमी का पेपर में एक नंबर जनरेट जो करके दिया जाएगा वो जो है वहां पे खतौनी नंबर होगा। तो ये खसरा जो होता है प्लॉट नंबर, खतौनी जो होता है किसके लिए होता है, जब हम जमीन लीज पे देते हैं। आप अपना जमीन कानूनन, देखिए इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। बहुत सारा अभी केस भी है कि हम जो है बहुत लोगों का बटाईदारी का जो है कागज है बना हुआ, बहुत दिन से उसको खेती कर रहा है, उस पर आप जो है मालिकाना हक जो है वो करता है, तो ये बहुत चीज है, ये तो कानूनी चीज है, इसकी बात नहीं करेंगे। लेकिन हम अभी जो फिलहाल अब बता रहे हैं आपको वो खतौनी के बारे में और खसरा के बारे में। खसरा जो होगा आपका प्लॉट नंबर खतौनी उसको मिलेगा, जबकि आप कोई प्लॉट किसी को लीज पे दीजिएगा तो वो जो है वहां पे जनरेट होगा, वो होगा खतौनी नंबर। देखिए अगर आपका अभी कुछ भी समस्या है या आपको कोई भी जमीन संबंधित प्रॉब्लम है या कोई सलाह चाहिए या चाहते हैं कि इसके बारे में इसके बारे में जानना, तो आप कमेंट करके है पूछ सकते हैं, हम वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।